Good afternoon everyone, welcome back to my YouTube channel. तो लास्ट लेक्चर में हमने जो पढ़ा था वो पढ़ा था हमने एल्कोहल की वो reaction जिसमें OH बॉन्ड ब्रेक होता है, सही है। हम पढ़ रहे थे application part of Inductive Effect, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी थी, ठीक है। उसके बाद फाइनली हम आए थे reactivity पर, और reactivity में हमने काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ी थी, जैसे reactivity of aldehyde ketones, reactivity of alcohols, और reactivity ऑफ अल्कोहल की बात करी थी। तो उसी में हमने डिस्कस किया था कि अल्कोहल की वो reaction जिसमें OH बॉन्ड ब्रेक होता है अल्कोहल का। और आज हम पढ़ेंगे कि अल्कोहल की वो reaction जिसमें CO bond break होता है, CO अल्कोहल वाला, मतलब अल्कोहल में से OH बाहर निकलेगा। अब यहाँ पर अपन वो reaction देखने वाले हैं। और इसमें सबसे जो फेमस reaction है वो है, आप देख रहे होंगे थंबनेल पर, Lucas Reagent Test, लुकास अभिकर्मक परीक्षण। और इसमें एक चीज़ और लिखी हुई है इस थंबनेल पर कि ये प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक जो अल्कोहल होता है उसमें विभेद को बताता है। तो मेरे हिसाब से आप इस चीज़ को समझ गए होंगे कि आज क्या पढ़ने वाले हैं हम, ठीक है। तो देखो अपन जो इसमें कवर करेंगे वो क्या कवर करेंगे कि अल्कोहल की वो reaction देखते हैं सीओ बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, इसमें मेनली तो अपना Lucas Reagent तो है ही है। इसके अलावा अल्कोहल की reaction अपन जो अपन इलेवन ट्वेल्थ क्लास में आप पढ़ के आते हो, अल्कोहल की reaction P C L five के साथ, पी सी एल थ्री के साथ में, S O C L two के साथ में, वो reaction को भी एक बार यहाँ पर अपन देख लेंगे, ठीक है। तो इन चीज़ों को अपन देखते हैं, एक बार स्टार्ट करते हैं आज के लेक्चर को अपन। देखो समझना भैया, ये है अपना अल्कोहल। अल्कोहल में मैं क्या देख रहा हूँ कि आर ओ एच, मैं इस बॉन्ड को ब्रेक कर रहा हूँ भैया, सी ओ बॉन्ड को ब्रेक किया मैंने, ठीक है। अब इसमें मैं इसको तीन तरीके से देखूंगा। एक तो Lucas test number one, reaction with P C L three और पी सी एल फाइव दोनों को मैंने एक साथ ले लिया, और एक reaction with S O C L two, इस तरीके से ले रहा हूँ मैं ये, सही है। सबसे पहले मैं स्टार्ट कर रहा हूँ लुकास टेस्ट के बारे में। अब लुकास टेस्ट होता क्या है, पहली बात तो इसका नाम होता है Lucas Reagent Test. तो ये तो पता लगे अपन को कि Lucas Reagent क्या होता है, सही है। तो देखो ये रहा लुकास टेस्ट फर्स्ट अपना। लुकास टेस्ट होता क्या है, तीन अल्कोहल होते हैं, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री। तीनों अल्कोहल को डिफ्रेंशिएट करने के लिए, उनमें विभेद करने के लिए, उन, उनका पता लगाने के लिए अपन क्या करते हैं, Lucas Reagent Test करते हैं। किस तरीके से करेंगे वो भी अपन देखेंगे प्रॉपरली। लेकिन सबसे पहले होता क्या है इसमें, अपन को Lucas Reagent Test को, Lucas Reagent Test पे अपन क्या करेंगे, Lucas Reagent को याद करेंगे और उस रिएजेंट के बेस पर उसकी reaction अपन किससे कराते हैं, अल्कोहल से कराते हैं। जो भी अपने पास अननोन अल्कोहल रखे हुए हैं उनसे reaction कराएंगे और आगे अपन देखेंगे कि क्या reaction होती है, reaction होती है या नहीं होती है, और किस तरीके से reaction होती है और क्या reaction हो रही है, इनके बारे में देखेंगे अपन। सबसे पहले अपन क्या करते हैं, एक बेसिक reaction देखते हैं जो ट्वेल्थ क्लास की फर्स्ट organic chemistry की फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट reaction थी। कौन सी, ये जो सामने देख रहे हो आप, ये reaction सबको याद आ गई होगी भाई साहब ये तो, क्योंकि सब जो आए हैं यहाँ पर, जो भी पढ़ रहे हैं बीएससी एमएससी में, ठीक है, वो सब ट्वेल्थ क्लास को पास करके आए हैं। ऐसा तो कोई नहीं होगा जो ट्वेल्थ क्लास को पास करे बिना यहाँ आ गया हो, सही है। तो ट्वेल्थ क्लास में सबसे पहले जब वो आया इधर तो उसने देखा organic chemistry, और organic chemistry के फर्स्ट चैप्टर की फर्स्ट reaction है भैया ये वाली। मुझे तो अच्छे से याद है, आपको भी याद होनी चाहिए, पता नहीं कितनों को याद है। देखो ये अल्कोहल है, अल्कोहल की reaction मैंने किससे कराई, एच सी एल से, in the presence of anhydrous zinc chloride. Anhydrous को हिंदी में बोलते हैं निर्जल, निर्जल जिंक क्लोराइड से मैंने इसकी reaction कराई। क्लियर? देखो ये अल्कोहल है, अल्कोहल ने reaction किसका, अल्कोहल ने क्या करी, एच सी एल के साथ reaction करी और बनाएगा क्या ये आर सी एल और एच टू इस तरीके से, ठीक है। ये reaction होती कैसे इसके, इसके बारे में और देख लेते हैं अपन एक बार, थोड़ी सी मैकेनिज्म पर आते हैं। वैसे तो इधर देखो होगा क्या, यहाँ से क्या करेगा, इधर से अगर मैं सिंपली वे में बात करूँ, देखो जो अपन इलेवन ट्वेल्थ क्लास में आपको सिखाया जाता था कि भैया अल्कोहल है, ये एच सी एल है, एच सी एल को ब्रेक कर दो H plus C L minus में, अल्कोहल को ब्रेक कर दो R plus O H minus में, और क्या करो एक तरफ का पॉजिटिव और दूसरी तरफ का नेगेटिव को जोड़ दो और एक तरफ के नेगेटिव को दूसरी तरफ के पॉजिटिव से जोड़ दो और reaction कंप्लीट, इस तरीके से होता था, ठीक है। और यही आपकी क्या होती थी reaction mechanism, लेकिन अब थोड़ा अपन इसको अच्छे से देखेंगे प्रॉपरली। देखो R plus C L minus क्या बना R C L, H plus O H minus क्या बना एच टू ओ। ये तो हो गई अपनी इलेवन ट्वेल्थ क्लास लेवल की बात। अब थोड़ा अपन आगे देखते हैं और क्या होगा इसमें। सबसे पहले अल्कोहल है, सबसे पहले कौन है, अल्कोहल। ये अल्कोहल क्या करेगा भैया, एच सी एल है, सीधी सी बात है। एच सी एल क्या करता है, एच सी एल एक एसिड है तो ये एच प्लस देगा। तो ये जब एच सी एल जब एच प्लस देगा तो एच प्लस क्या करेगा, ये एच सी एल ने क्या दिया एच प्लस, और एच प्लस क्या हुआ, इस अल्कोहल के लोन पेयर पर इसने अटैक किया और ये क्या बनाया इसने, प्रोटोनेटेड अल्कोहल। सबसे पहली स्टेप ये लो भैया, इसने क्या बनाया, प्रोटोनेटेड अल्कोहल, सही है। अब देखो ऑक्सीजन है, इसको अच्छे से देखना एक बार, R O H two plus alcohol है, इसमें ऑक्सीजन है, एक हाई इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम है, उस पर पॉजिटिव चार्ज और डाल दिया आपने, मारोगे क्या इसको? ऑक्सीजन है, इस पर क्या है प्लस चार्ज, इलेक्ट्रॉन की क्या हो गई बहुत ज़्यादा कमी, जब कमी होगी तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, तो खींचेगा किससे, ये अल्कोहल। अगर ये इन हाइड्रोजन से खींचे तो भैया जो इसका पहले वाला सबस्ट्रेट था ये तो उसमें आ जाएगा दोबारा से, सही है। इसका मतलब क्या होगा, नो reaction. तो अल्टीमेटली क्या होगा, ये जो आर है, कौन है ये आर, इस आर के इलेक्ट्रॉन को ये क्या करेगा अपनी ओर, आर के बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा अपनी ओर आकर्षित कर लेगा, और यहाँ से क्या होगा, यहाँ से ये एच टू ओ की फॉर्म में क्या होगा, बाहर निकल जाएगा, और जो पॉजिटिव चार्ज ऑक्सीजन पर हुआ करता था किस जमाने में, अब वो किस पर आ जाएगा, आर पर, और बनेगा क्या, आर प्लस। आर प्लस को क्या बोलते हैं अपन, कार्बोकैटायन। तो कार्बोकैटायन बनेगा इसमें सबसे पहले। तो पूछ लेते हैं कई बार इस reaction में बनने वाला इंटरमीडिएट कौन सा है, तो कार्बोकैटायन, सही है। फिर क्या होगा, ये कार्बोकैटायन जो इस एच सी एल ने क्या किया था, सबसे पहले एच प्लस दिया था, इसके साथ एक आयन और बचा था, ठीक है, कौन सा, सी एल माइनस, उस सी एल माइनस के साथ reaction करके क्या करेगा, आर सी एल में बदल जाएगा। तो देखो अल्टीमेटली इस reaction में हुआ क्या, एक तो आर सी एल बना और क्या बना एक एच टू ओ, तो R C L plus H two O यही बना था, लेकिन कुछ अलग तरीके से बना, जैसा आप पढ़ के आए थे वैसे नहीं बना, ठीक है।
हाँ जी, तो ये अपन ने देख लिया। तो थोड़ा सा मैंने बात वापस बता दूं मैं आपको, Lucas Reagent Test में आपको ये देखना है Lucas Reagent होता क्या है। तो कंसंट्रेट HCl और एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड का जो मिक्सचर होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, Lucas Reagent. इसका वर्क क्या होता है, इसको अपन क्यों काम में लेते हैं, वन डिग्री, टू डिग्री और थ्री डिग्री अल्कोहल जो होता है उसको डिफ्रेंशिएट करने के लिए, उसमें विभेद पैदा करने के लिए, उनको, उनको पहचानने के लिए कि कौन सा वन डिग्री होगा, कौन सा टू डिग्री होगा और कौन सा थ्री डिग्री होगा, इसके लिए हम क्या करते हैं, Lucas test reagent, Lucas reagent को काम में लेते हैं। और नाम क्या होता है पूरा इसका, Lucas Reagent Test, लुकास अभिकर्मक परीक्षण। क्लियर है? हाँ जी, देखो आगे, अब ये टेस्ट किस तरीके से होता है ये इसको अपन को देखना है, ठीक है। देखो मैंने क्या करा, तीन बोतल ली और तीनों में अल्कोहल भर दिया, एक में वन डिग्री, एक में टू डिग्री और एक में थ्री डिग्री। अब मेरे को ये नहीं पता कि वो है, है कैसे, मतलब कुल मिला के मान लो कि तीन मैंने टेस्ट ट्यूब ली और तीनों में क्या किया मैंने, one degree, two degree, three degree alcohol भर दिया और उनकी जो लेबलिंग थी वो हटा दी, या उन पर लेबलिंग थी नहीं, या लेबलिंग लगी हुई थी उस पर कोई एसिड गिरा के चला गया, सही है, ये मान लो। अब क्या हुआ, अब भैया वो बोतल कैसी हो गई, वो हो गई एकदम साफ, साफ हो गई तो हमें पता नहीं है कि वो अल्कोहल अब कौन सा होगा। तो अब क्या करेंगे अपन इसमें, उन तीनों अल्कोहल का पता लगाने के लिए कि वो कौन सा, किस बोतल में कौन सा अल्कोहल है, उसके लिए हम करते हैं Lucas Reagent Test. देखो सबसे पहले क्या करेंगे, जो भी बोतल है उसमें हम क्या डालते हैं, हम डालेंगे Lucas Reagent. हम क्या डालेंगे, Lucas Reagent, ठीक है। देखो अब मैंने क्या करा, तीनों बोतल में क्या डाल दिया एक बार के लिए Lucas Reagent. पहले इसकी एक बार की जो बेसिक केमिस्ट्री है, इसके पीछे की केमिस्ट्री है, उसको सीखते हैं एक बार अपन कि होगा क्या। मैंने क्या करा, तीनों तीनों में क्या डाल दिया, Lucas Reagent डाल दिया। अब Lucas Reagent डालने का मीनिंग क्या है, इसका मीनिंग ये है कि इसमें मैंने कंसंट्रेट HCl डाल दिया और इसमें मैंने एनहाइड्रस जिंक क्लोराइड भी डाल दिया। क्लियर। देखो अभी अल्कोहल है, अल्कोहल की reaction अभी हम जस्ट पढ़ के आए हैं, देखो इधर ये वाली, कि अल्कोहल जब कंसंट्रेट HCl के साथ reaction करता है तो बनाता क्या है भैया, RCl। ये क्या बनाता है, RCl। फिर मैंने आपको सिखाई मैकेनिज्म, तो मैंने मैकेनिज्म को ऐसे ही नहीं सिखाई आपको, इसको सिखाने के पीछे उद्देश्य क्या है, उद्देश्य ये है कि भैया जब मैकेनिज्म पढ़ते हैं तो इस मैकेनिज्म में एक इंटरमीडिएट बनता है जिसका नाम होता है कार्बोकैटायन। बस ये बात, ये बात मेरे को बतानी थी। अब इससे क्या होगा, सब कुछ इस पर डिपेंडेंट है, सब कुछ किस तरीके से देखना। ये जो इंटरमीडिएट बना इसकी स्टेबिलिटी को चेक करो भाई साहब, इसकी स्टेबिलिटी को चेक करो। और मैंने आपको बोला हुआ है कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी मैंने आपको बताई हुई है कि जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप आप इसमें इंसर्ट करोगे, जैसे जैसे आप इसमें जितने ज़्यादा इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगाओगे, चाहे वो प्लस आर इफेक्ट वाले हो, प्लस एच इफेक्ट वाले हो, प्लस आई इफेक्ट वाले हो, तो क्या होगा, इसकी स्टेबिलिटी उतनी ही ज़्यादा बढ़ेगी। रीजन मैंने आपको बताया था कि प्लस चार्ज का मतलब क्या होता है, इलेक्ट्रॉन की कमी, और उस इलेक्ट्रॉन की कमी को पूरा करने के लिए आप उसमें कितने इलेक्ट्रॉन रिलीजिंग ग्रुप लगा रहे हो, ये सब उस पर डिपेंड करेगा कि इसकी स्टेबिलिटी कितनी कितनी ज़्यादा होगी। क्लियर। तो देखो ये जो कार्बोकैटायन बन रहा है इसमें इसकी स्टेबिलिटी को आप चेक करो। कैसे चेक करोगे? हम सीख कर आए हैं कि थ्री डिग्री जो होता है कार्बोकेटायन वो सबसे ज़्यादा स्टेबल होता है, उससे कम टू डिग्री, उससे कम वन डिग्री। अभी सबसे ज़्यादा का मतलब वैसे मत समझ लेना पूरा ही, वैसे तो अपन बहुत सारे सीख के आए हैं, C S two minus, N S, N S two minus, O minus, इस तरीके से, वो अलग है। लेकिन थ्री डिग्री, टू डिग्री और वन डिग्री जो अपने पास ये अल्कोहल है, इसमें, इसमें जब ये इंटरमीडिएट बनेगा कार्बोकेटायन तो कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा, तो इसमें कौन सा होगा? तो यहीं पर अगर मैं आपको बता दूं कि इनकी स्टेबिलिटी का ऑर्डर जो रहेगा वो क्या रहेगा, थ्री डिग्री, टू डिग्री और वन डिग्री, और ये सबको याद है, इसको सब जानते हैं अच्छे से, ठीक है। इलेवन ट्वेल्थ क्लास में भी खूब सिखाया आपने ये, और यहाँ पर मैंने आपको प्रॉपरली बता भी दिया। अब क्लियर है? देखो तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले यहाँ पर ये जो अल्कोहल है ये क्या करेगा, इस HCl के साथ reaction करेगा। सपोज दैट कि ये वाला कौन सा है, थ्री डिग्री, तो थ्री डिग्री के साथ जब reaction करेगा तो होगा क्या, अल्टीमेटली बनता क्या है, अल्कोहल की reaction जब कंसंट्रेट HCl से होती है तो बनता क्या है, OH हट जाता है, उसकी जगह क्या जाता है, HCl का हेलोजन आ जाता है। तो एक बार ले आओ हेलोजन। उससे पहले क्या होगा, सबसे पहले यहाँ से OH माइनस हटेगा। तो देखो सबसे पहले आप इंटरमीडिएट बनाओ इन सबके, आर सी आर, और इधर पे क्या बनेगा, प्लस चार्ज। इधर भी क्या करो, OH को हटाओ और इसका इंटरमीडिएट बनाओ, आर सी एच आर, और इधर क्या बनेगा, पॉजिटिव चार्ज। इधर क्या बनेगा, आर सी एच टू, ये प्लस चार्ज। सही है। अब मेरे हिसाब से अब मेरे को आगे की चीज़ एक्सप्लेन करने की ज़रूरत ही नहीं है, सब जानते हो आप लोग, सब कुछ आपके सामने है। किस तरीके से देखो, यहाँ पर क्या बन रहा है, ये बन रहा है थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, ये बन रहा है टू डिग्री कार्बोकेटायन, ये बन रहा है वन डिग्री कार्बोकेटायन। अब कौन सा ज़्यादा स्टेबल होगा ये तो आप खुद ही बता दोगे। हमें अच्छे से पता है कि थ्री डिग्री जो होता है, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, वो क्या होता है, वो ज़्यादा स्टेबल होता है as compare to two degree, और टू डिग्री कार्बोकेटायन ज़्यादा स्टेबल होता है as compare to one degree carbocation. सही है। तो अब देखो जब ये ज़्यादा स्टेबल बन रहा है तो सीधी सी बात है, मैंने आपको बोला भी है, जब भी कभी किसी भी सबस्ट्रेट की या किसी भी कंपाउंड की कोई प्रॉपर्टी चेक करनी हो आपको, या उनको किसी ऑर्डर में जमाना हो, तो मैंने आपको सिखाया हुआ है ये चीज़। आप क्या करो, सबसे पहले उस कंपाउंड से उस प्रॉपर्टी को शो करवा दो। सही है। उस आपने क्या किया, उस कंपाउंड से वो प्रॉपर्टी शो करवा दी जो पूछ रहा है, और शो कराने के बाद जो भी इंटरमीडिएट बना उसकी स्टेबिलिटी को चेक कर लो। जैसे जैसे उस इंटरमीडिएट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी वैसे वैसे उस कंपाउंड की जो प्रॉपर्टी पूछ रहा है वो भी क्या होगी, बढ़ती जाएगी। क्लियर है। अब जैसे क्या पूछा है इसने, इसे पूछ रहा है कि यहाँ पर ये क्या है, अपने पास अल्कोहल है, ठीक है। अल्कोहल reaction किससे कर रहा है, कंसंट्रेट HCl के साथ में। तो कंसंट्रेट HCl के साथ reaction करने की जो रेट है या reactivity है वो किसमें ज़्यादा होगी, तो सीधी सी बात है जिसमें बनने वाला जो इंटरमीडिएट है वो क्या होगा, ज़्यादा स्थायी होगा। सही है। तो थ्री डिग्री अल्कोहल से बनने वाला जो इंटरमीडिएट है वो क्या है, थ्री डिग्री कार्बोकेटायन, वो सबसे ज़्यादा क्या होता है, स्टेबल होता है। तो थ्री डिग्री कार्बोकेटायन के बनने की अगर प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा है, इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा है, तो सीधी सी बात है इस रिएक्टेंट की, इस अल्कोहल की यहाँ से यहाँ आने की जो टेंडेंसी है वो भी क्या होगी, बढ़ेगी। रेट ऑफ reaction भी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। सही है। तो ये थ्री डिग्री के केस में क्या होता है, मोस्ट स्टेबल इंटरमीडिएट बन रहा है, इस वजह से यहाँ पर रेट ऑफ reaction भी क्या होगी, फास्ट होगी। है क्या होगी, फास्ट। मतलब थ्री डिग्री अल्कोहल जो होता है वो इस कंसंट्रेट HCl से निर्जल जिंक क्लोराइड की उपस्थिति में बहुत इजीली reaction कर लेता है और बहुत फास्ट तरीके से reaction करता है वो। ठीक है। अब इसको अपन देखते कैसे हैं, जैसे अपन देखते हैं तो वहाँ पे टर्बिडिटी आ जाती है। वहाँ पर क्या आ जाती है, टर्बिडिटी, ठीक है, दूधियापन आ जाता है हल्का सा उसमें, ठीक है। जो टेस्ट ट्यूब होती है उसमें जैसे अपन Lucas Reagent डाला तो वहाँ पर क्या आया, दूधियापन आ जाता है। और ये इंस्टेंट आती है, तुरंत आती है। ये क्या आती है, इंस्टेंट। जैसे ही आपने थ्री डिग्री एल्कोहल से भरी हुई टेस्ट ट्यूब या जो भी आपने लिया हुआ है, बीकर, ग्लासवेयर जो भी लिया हुआ है आपने, उसमें जैसे आपने Lucas Reagent डाला उसमें क्या आती है, इंस्टेंट टर्बिडिटी आती है। और ये आया, दूधियापन आ गया तुरंत, तो अपन क्या बोलेंगे कि भैया ये क्या है, थ्री डिग्री अल्कोहल। इंस्टेंट आती है, हैंड टू हैंड आती है। और ये क्यों आई है आपको पता लग गया, क्योंकि थ्री डिग्री अल्कोहल जो होता है वो कंसंट्रेट एच सी एल से बहुत फास्ट तरीके से reaction करेगा। क्यों करेगा, क्योंकि इसको दिख रहा है कि सामने बनने वाला जो इंटरमीडिएट है वो क्या होने वाला है, सबसे ज़्यादा स्थायी होने वाला है वो। क्लियर। जबकि टू डिग्री की बात करें तो टू डिग्री में बनने वाला जो इंटरमीडिएट है वो इतना स्टेबल नहीं है जितना थ्री डिग्री है। क्लियर। तो जब इतना स्टेबल नहीं है तो यहाँ पर भी टर्बिडिटी तो आएगी, लेकिन थोड़ी लेट आएगी, पाँच सात मिनट बाद, ठीक है। एग्जैक्टली बोले तो after five minute, after five minute मतलब पाँच मिनट के बाद क्या आ जाएगी, दूधियापन आ जाएगा। क्लियर है, कोई समस्या नहीं है। थ्री डिग्री में तो क्या आ जाएगी, इंस्टेंट आ जाएगी, तुरंत आ जाएगी ये। इसमें पाँच मिनट बाद आएगा भैया, थोड़ा लेट पता चलेगा। वन डिग्री की बात करें तो वन डिग्री तो इसको खुद को देखो, ये तो ऐसा दिख रहा है जैसे कि इसके पास इलेक्ट्रॉन नहीं है, जस्ट लाइक भिखारी। तो देखो भैया यहाँ पर क्या है, प्लस चार्ज, इलेक्ट्रॉन की क्या है कमी, इलेक्ट्रॉन की कमी है, इलेक्ट्रॉन कमी को पूरा करने के लिए इसके पास कोई ग्रुप ही नहीं है जो इसकी स्टेबिलिटी को, जो इसकी स्टेबिलिटी को बढ़ाए। यहाँ थ्री डिग्री में देखो तीन तीन थे, ये आर भी भाई साहब इलेक्ट्रॉन दे रहा है, ये भी दे रहा है और ये भी दे रहा है। और इसमें देखें टू डिग्री में तो दोनों दे रहे हैं, इसमें तो एक ही है। तो वन डिग्री जो कार्बोकैटायन होते हैं ये क्या होते हैं, बहुत लीस्ट स्टेबल होते हैं ये, ठीक है। इसलिए क्या होगा, यहाँ पर टर्बिडिटी या तो आएगी नहीं, ठीक है, और अगर आ भी गई तो ये कोई आधा घंटे बाद आती है और मामूली सी आएगी, थोड़ी बहुत आएगी, ठीक है। तो यहाँ मैं क्या लिखूंगा इसमें, या तो लिखूंगा नो टर्बिडिटी, नो टर्बिडिटी, या फिर अगर आ भी गई तो थोड़ी बहुत आएगी है, और वो भी कम से कम आधा घंटे बाद। इस तरीके से अपन करते हैं इनका test, one degree alcohol, two degree alcohol और थ्री डिग्री अल्कोहल का। वापस सुन लो, थ्री डिग्री अल्कोहल है, three degree alcohol concentrate acid reaction करेगा तो क्या बनाएगा, थ्री डिग्री कार्बोकैटायन। और थ्री डिग्री कार्बोकैटायन जो होता है एक ज़्यादा स्टेबल, मोर स्टेबल क्या है, इंटरमीडिएट है, इसलिए ये reaction इजीली हो जाती है, इजीली हो जाती है तो क्या आती है, इंस्टेंट टर्बिडिटी आ जाती है। टू डिग्री के केस में थोड़ी लेट आती है क्योंकि जो टू डिग्री कार्बोकैटायन है वो क्या होता है, लेस स्टेबल होता है as compare to three degree carbocation. और वन डिग्री तो क्या होता है, लीस्ट स्टेबल होता है, बहुत कम स्टेबल होता है, इसलिए यहाँ पर या तो टर्बिडिटी आएगी नहीं, आएगी तो बहुत लेट आएगी और बहुत कम आएगी। क्लियर है, ये है सारी चीज़ें। इसको बोलते हैं अपन Lucas Reagent Test. मेरे हिसाब से समझ में आ गया होगा, फिर भी आपको, आपको कोई डाउट हो तो क्या करना, हाँ हर चीज़ में ऐसे मत करना कि पूछ लो, वीडियो को वापस करना, बैक ले जाना, फिर देखना इसको, दो बार देखना, तीन बार देखना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अपन reaction वो वाली reaction पढ़ रहे हैं एल्कोहल की जिसमें सीओ बॉन्ड ब्रेक होता है। कौन सा बॉन्ड? CO bond. इसमें अपन ने सबसे पहले क्या देखा? Lucas Reagent. अब अपन क्या देखने वाले हैं, नेक्स्ट पॉइंट याद करो, reaction विद PCl3 और PCl5। उसके बाद क्या देखेंगे अपन, reaction विद SOCl2। तो सबसे पहले अपन क्या देखने वाले हैं इधर, reaction विद PCl5। तो देखो एल्कोहल की reaction ये तो सबने खूब पढ़ी है, ट्वेल्थ क्लास में खूब पढ़ी है आपने ये एल्कोहल की reaction किसके साथ, PCl3 और PCl5 के साथ में। तो देखो PCl5 के साथ जब भी reaction होती है ना तो क्या बनता है, एल्किल हैलाइड बनता है, साथ में POCl3 बनता है, फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड, और एक HCl बनता है। क्लियर? तो इसको याद करने के लिए सिंपल सी ट्रिक थी एक, जो आप ट्वेल्थ क्लास में सीखते थे कि आप ROH को ऐसे लिखोगे और PCl5 को कुछ ऐसे लिखोगे, ये लो ये जमा दिया, फिर क्या करो, फिर ऐसे कर दो, ये करना है आपको, सिंपल। बनेगा क्या, RCl, इधर से क्या बनेगा HCl, इधर से क्या होगा, एक बॉन्ड यहाँ से फ्री हुआ, एक बॉन्ड यहाँ से फ्री हुआ, तो क्या होगा, फॉस्फोरस इस ऑक्सीजन से क्या बना लेगा, डबल बॉन्ड, तो POCl3 अलग हो जाएगा। तो क्या बना इसमें, हाँ जी, एक तो बना है अपने पास RCl, एक क्या बना HCl, और क्या बना POCl3। इसका नाम क्या होता है, फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड। और अपन को मेन क्या बनाना था, मेनली तो अपना उद्देश्य क्या था, एल्किल हैलाइड बनाना, ये बन गया। तो अल्कोहल PCl5 से reaction करता है तो इस तरीके से reaction करता है भाई साहब ये। क्लियर है? हाँ जी। और देख लेते हैं एक बार अपन इसकी कुछ reaction PCl5 की और कंपाउंड के साथ भी देख लेते हैं। भाई अल्कोहल के साथ तो अपन ने देख ही ली, जो अपना मेन उद्देश्य था, तो अपन अल्कोहल पढ़ रहे हैं, लेकिन PCl5 आया तो PCl5 की कोई दूसरी reaction भी देख लेते हैं अपन, जैसे कि एसिड के साथ में, एल्डिहाइड के साथ में, एस्टर के साथ में, कीटोन के साथ में, इस तरीके से। तो देखो जब भी ये PCl5 acid के साथ reaction करता है तो ये क्या बनाता है, ये बनाता है भैया ऑयल हैलाइड। ये क्या बनाता है, ऑयल हैलाइड। सिंपल सी बात है, Cl क्या करेगा, यहाँ से जो Cl minus निकलेगा वो क्या करेगा, इस OH को रिप्लेस कर देगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, Cl आ जाएगा। एस्टर की बात करें तो यहाँ से जो Cl minus निकलेगा, इधर से जो ये Cl minus निकलेगा क्या करेगा, ये इस OR को रिप्लेस कर देगा, बनाएगा क्या, ऑयल हैलाइड ही बनाएगा यहाँ पर भी है। क्लियर? एल्डिहाइड की बात करें तो भैया यहाँ ध्यान रखना, एल्डिहाइड के केस में क्या होता है, ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन वो क्या होता है, सी डबल बॉन्ड ओ से लगा हुआ है इसमें एल्डिहाइड में, तो सी डबल बॉन्ड ओ से जो ऑक्सीजन लगा हुआ है इसकी जगह दोनों का आ जाते हैं, क्लोरीन आ जाते हैं, दोनों की जगह क्या आ जाएंगे, Cl, ये लो। क्लियर? इसका नाम होता है जेम डाई हैलाइड। नाम क्या होता है इसका, जेम डाई हैलाइड। एक ही कार्बन से अगर दो हेलोजन जुड़े हुए हों तो नाम क्या होता है इसका, जेम डाई हैलाइड, जेम डाई हैलाइड। एक मिनट, ये लो। क्लियर है? तो ध्यान रखना PCl5 जब भी एल्डिहाइड के साथ reaction करेगा या कीटोन के साथ reaction करेगा तो जो सी डबल बॉन्ड वाला ओ ग्रुप है उसमें ऑक्सीजन हटेगा, उसके दोनों की जगह क्या आ जाएगा, Cl और Cl, इस तरीके से। तो ग्यारहवीं बारहवीं reaction है, अच्छे से आती होंगी आपको, खूब पढ़ी है आपने ये। ठीक है। कीटोन के साथ भी सेम केस है, यहाँ पर क्या आ जाएगा, जो ये सी डबल बॉन्ड ओ है ये हटके क्या आ जाएगा, सी सी एल और सी सी एल, इस तरीके से। मतलब ऑक्सीजन हटा और दोनों, दोनों की जगह क्या आ गया, दोनों जो वैलेंसी थी उसमें क्लोरीन आ गया, हेलोजन आ गया। क्लियर?
नेक्स्ट reaction और देख लेते हैं अपन, reaction with PCl3। PCl3 reaction आपको पता है, जब भी PCl3 से reaction होती थी अल्कोहल की तो अल्कोहल के तीन मोल काम में आते थे। कितने मोल काम में आते थे? तीन मोल। इसलिए मैंने क्या लिख दिया यहाँ पर थ्री आर ओ एच और पी सी एल थ्री, और बनेगा क्या वही आर सी एल और एच थ्री पी ओ थ्री। बस ध्यान रखना, जब P C L five reaction करता है तो फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड बनता है पी ओ सी एल थ्री, और P C L three reaction करता है तो उस केस में क्या बनता है H three P O three phosphoric acid. Clear, नाम क्या है इसका? फॉस्फोरिक, फॉस्फोरिक एसिड। हाँ जी, मेरे हिसाब से कोई समस्या नहीं है। और ये क्या बन गया? एल्किल हैलाइड। अब एक लास्ट reaction और बची जिसका नाम है reaction with S O C L two, इसको बोलते हैं थायोनिल क्लोराइड। नाम क्या है इसका? थायोनिल, थायोनिल क्लोराइड। हाँ जी, क्लियर है, कोई समस्या नहीं है इसमें। अब देखो reaction देखते हैं एक बार अपन। आर ओ एच की reaction S O C L two से कराते हैं तो क्या बनता है? R C L plus H C L, और साथ में एस ओ टू गैस होती है वो इवॉल्व हो जाती है, उड़ जाती है, निकल जाती है। क्लियर। reaction कैसे होती है? ये आर ओ एच को मैंने कुछ इस तरीके से लिखा, S O, S O C L two को मैंने कुछ इस तरीके से लिखा, ये लो। और याद करने का तरीका सबसे बेस्ट कि इधर से तीर का निशान लगाओ, इधर से निकालो। अब जो भी दिख रहा है आपको वैसे लिख दो। एक क्या बन रहा है अपने पास? R C L, R C L बना है, एच सी एल बना है, और क्या बना है? S double bond O double bond O, मतलब S O two gas. Clear. तो एस ओ टू गैस क्या हो जाएगी? उड़ जाएगी। तो ये होता है अपना यहाँ पर, हाँ जी, Inductive_Effect का एप्लीकेशन वाला पार्ट जो है वो खत्म होता है। ठीक है, इसमें भी एक दो चीज़ और बाकी है, उसको भी देख लेंगे अपन, उसको नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे। बाकी अपना Inductive_Effect जो है वो मेन मेनली अपना क्या हो गया है, फिनिश हो गया है। reactivity के बेस में बताया मैंने आपको भी है। ठीक है, अब इसमें अपन एक दो बात और देखेंगे, एसिडिक बिहेवियर और बेसिक बिहेवियर कंपाउंड का ध्यान रखना। अभी तक मैंने अल्कोहल के बारे में बताया था, अपन ने एसिडिक बिहेवियर यहाँ भी देखा है, लेकिन अपन ने किसके रेस्पेक्ट में देखा है? अल्कोहल के रेस्पेक्ट में, क्योंकि अल्कोहल जो होता है इसकी दो टाइप की reaction देखी है, एक तो OH वाली और एक CO बॉन्ड वाली। ठीक है, तो OH वाली देखी तो वहाँ पर सीधी सी बात है, OH में बॉन्ड ब्रेक होगा तो H प्लस निकलेगा, H प्लस निकलेगा तो वो एसिडिक बिहेवियर शो करेगा। लेकिन अभी पूरे कंपाउंड की ओर देखनी है अपन को, इसमें Inductive_Effect से एसिडिक बिहेवियर पर क्या इंपैक्ट पड़ता है और बेसिक जो नेचर है उस पर क्या इंपैक्ट पड़ता है कंपाउंड के। क्लियर। तो वो एक दो बातें और बची हुई है, उनको देखेंगे। बाकी reactivity के रेस्पेक्ट में हमने सारी चीज़ें देख ली है। ठीक है, reactivity हमने किस किस की देखी, एल्डिहाइड कीटोन की देखी, एल्किल हैलाइड की देखी, कार्बोक्सिलिक डेरिवेटिव की देखी, सल्फोनिक डेरिवेटिव की देखी, और साथ में अल्कोहल की देख ली अपन ने पूरी। क्लियर। अब एसिडिक बिहेवियर और बेसिक बिहेवियर बचा हुआ है, उसको अपन नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे और अपना Inductive_Effect क्या हो जाएगा, फिनिश हो जाएगा। उसके बाद अपन पढ़ेंगे रेजोनेंस इफेक्ट, फिर पढ़ेंगे सॉरी उसके बाद पढ़ेंगे अपन हाइपर कॉन्जुगेशन, फिर पढ़ेंगे अपन रेजोनेंस। इस तरीके से अपने इफेक्ट क्या हो जाएंगे, ये फिनिश होते जाएंगे। क्लियर है। ये रहेगा अपना पैटर्न organic chemistry सीरीज का। और आगे की चीज़ मैंने आपको बताई दी थी, जब मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर बताया था उसमें मैंने आपको बताया था कि हम इस organic chemistry सीरीज में क्या क्या कवर करने वाले हैं।
क्लियर है? तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था reaction_mechanism के बारे में। reaction_mechanism में मैंने आपको चार चीज़ें बताई थी। सबसे पहले क्या होता है, कोई reaction होती है तो उसमें इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट होते हैं और वो दो टाइप के होते हैं, एक तो परमानेंट और एक टेम्परेरी। और जो परमानेंट है उसमें तीन आपको बताए थे, resonance, hyper conjugation, inductive. Inductive अपना खत्म हो जाएगा, इसके बाद हाइपर कॉन्जुगेशन, फिर अपन क्या पढ़ेंगे, रेजोनेंस। जैसे ही इलेक्ट्रॉनिक डिस्प्लेसमेंट अपना खत्म होता है तो क्या होता है, उसमें बॉन्ड क्लीवेज होता है, तो अपन फिर पढ़ेंगे बॉन्ड क्लीवेज के बारे में, होमोलाइटिक और हेट्रोलाइटिक। जैसे अपना बॉन्ड क्लीवेज हो जाता है तो बनते हैं इंटरमीडिएट, तो अपने इंटरमीडिएट के बारे में पढ़ेंगे, उनकी रिएक्शंस के बारे में पढ़ेंगे, कार्बोकैटायन, कार्बेनायन, बेंजीन, वो बेंजाइन और अपने ये नाइट्रीन हुआ, ठीक है, इलाइड हुआ, फ्री रेडिकल हुए, इस तरीके से। और जैसे ही ये फ्रीज हो जाएंगे अपने इंटरमीडिएट, उसके बाद अपन आने वाले हैं किस पर, हाँ जी, reaction_mechanism पर, कि वो उसमें जो reaction हुई है उसमें किस टाइप की मैकेनिज्म है, वो सारी चीज़ें। फिर अपन वही अपना S N one, S N two, S N two A, S N I, E one, E two, ठीक है, इन रिएक्शंस पर आ जाएंगे। क्लियर? और अपने ये जी ओ सी वाला पोर्शन जो है ये एक बार के लिए हो जाएगा अपना, कुछ पोर्शन हो जाएगा। फिर अपने कुछ एक, एक दो टॉपिक और बचेंगे अपने, कौन कौन से, एरोमेटिसिटी और अपने बेसिक टॉपिक और बचेंगे, ठीक है, जनरल organic reactions. वो जैसे ही अपने कंप्लीट होते हैं फिर अपन आते हैं स्टीरियो पर। तो इस तरीके से अपन जनरल ये जो organic chemistry सीरीज इसको अपन आगे बढ़ाएंगे। तो अभी बेसिक अपना स्टार्ट हुआ है, आज ये अपना कौन सा लेक्चर था, सेवन्थ लेक्चर था। तो इस तरीके से अपन पूरी organic chemistry को कवर करेंगे। क्लियर है? तो अगर आपकी फिर भी कोई डाउट हो तो आप बताते चलना। जो आपका लेक्चर छूटा हुआ है उस लेक्चर को आप वापस देखो पीछे जाकर, जो भी लेक्चर हैं, क्योंकि अगर आप पीछे के लेक्चर को छोड़ते हुए आओगे और सीधे आप इन सातवें आठवें लेक्चर पर आओगे तो फिर आपको चीज़ समझ में नहीं आएंगी। इसलिए अगर आपको बेसिक से केमिस्ट्री सीखनी है तो प्रॉपरली आप लेक्चर वन से स्टार्ट करो, ज़्यादा नहीं है, आधा आधा पौन पौन घंटे के लेक्चर हैं, ठीक है। आप इजीली उनको एक दो दिन में कवर कर सकते हो, कोई समस्या नहीं आएगी। फिर भी डाउट है तो आप कमेंट कर देना, उन लेक्चर्स के बारे में आपको मैं एक बार और बता दूंगा जो भी टॉपिक्स वगैरह होंगे। क्लियर है? तो हमारी वीडियो को लाइक करना, अ, वीडियो को शेयर भी करना, जितना ज़्यादा जो नीडी लोग हैं कम से कम उनको तो आप शेयर करना, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करो। Okay, thank you, thank you so much.